और अब खबरें विस्तार से। तीन दिन पहले नंदनवन परिसर में वृद्ध महिला की हत्या कर दी गई थी। यह घटना पुलिस के लिए बड़ा सिरदर्द बन गई थी। खुद पुलिस आयुक्त इस घटना की पड़ताल पर नजर रखे हुए थे। आखिरकार नंदनवन पुलिस ने हत्याकांड का पर्दाफाश करने का दावा किया है। पुलिस ने वृद्ध मृतक महिला देवकी जीवनदास बोबड़े के नाती मितेश संजय पंचभाई को गिरफ्तार किया है।
पुलिस ने बताया कि आरोपी मितेश मृतक महिला देवकी बोबड़े की बेटी का ही पुत्र है। वह पढ़ाई के लिए अमेरिका की इंडियाना यूनिवर्सिटी जाना चाहता था और उसने वहां एडमिशन भी ले लिया था, परंतु पढ़ाई के लिए करीब एक करोड़ रुपए का खर्च आ रहा था। उसके माता-पिता ने 40 लाख रुपए का इंतजाम कर लिया था, लेकिन बाकी 60 लाख रुपए के लिए वह लोन लेने वाला था। हालांकि इतने बड़े लोन के लिए गारंटी के तौर पर एफडी लग रही थी, इसलिए उसने नानी देवकी से बात भी की थी। बताया गया कि थोड़ी नानुकर के बाद देवकी अपनी एफडी देने के लिए मान भी गई थी। देवकी थोड़ा सख्त मिजाज की महिला थी और अक्सर गलत कामों के लिए टोकती रहती थी, इसलिए मितेश की अपनी ही नानी के साथ नहीं पटती थी। पुलिस को उसके मोबाइल फोन में उसकी महिला मित्र के साथ की हुई चैट बरामद हुई है। घटना वाले दिन मितेश की मां ने सुबह 10 बजे घर की टंकी में पानी नहीं होने के चलते उसे नीचे जाकर पानी की मोटर शुरू करने के लिए भेजा था। तब मितेश लोअर पर ही बिना शर्ट पहने नीचे आ गया था। उसे ऐसा देखकर देवकी ने उसे डांट दी। इस बात पर गुस्से में आकर मितेश ने देवकी को जोर से धक्का दे दिया और अंदर से टेप पट्टी और चाकू ले आया। उसने पहले देवकी के हाथ बांधे और उसके बाद मुंह पर पट्टी चिपकाकर बड़ी ही निर्ममता से चाकू से उनकी हत्या कर दी।
एक जो सीनियर सिटीजन महिला का Murder कुछ दिन पहले हुआ था, उसको पुलिस ने डिटेक्ट किया है। उसमें एक फैमिली मेंबर को ही पुलिस ने कल रात अरेस्ट किया है और एविडेंस काफ़ी कुछ मिला है और अभी तपास प्राथमिक स्टेज पे है। आज एक्यूज्ड को हम कोर्ट में प्रोड्यूस करने वाले रिमांड के लिए आगे तपास शुरू रहे।